नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे Tunisia के बारे में, क्योंकि काफी बड़ा वायलेंट यूथ प्रोटेस्ट हमें देखने को मिल रहा है। Tunisia याद रखिएगा अफ्रीका के नदर्न रीजन में आपको एक छोटा सा देश मिलेगा और यहां पर बताया जा रहा है कि हजार से ज्यादा लोगों को अरेस्ट किया जा चुका है। यहां पर आप न्यूज देख सकते हो, अरब न्यूज का है ये पूरा article, thousand arrested troops deployed as Tunisia erupts in new riot. क्योंकि अब ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि जब अक्सर हम बात करते हैं अरब वर्ल्ड की, तो यहां पर 2011 का जो रेवोल्यूशन है, एक तरह का पूरा जो हिंसा हुई थी Tunisia की शुरुआत हुआ था। जितने भी हम Arab Spring की बात करते हैं तो उसका जो बर्थ प्लेस है दोस्तों वो आपका Tunisia है, क्योंकि वहीं से इसकी शुरुआत होती है। तो यहां पर हम इस वीडियो में जानेंगे कि वापस से ये इतना ज्यादा प्रोटेस्ट क्यों देखने को मिल रहा है, सरकार को क्या डर है, वहां पर क्यों इतना ज्यादा अरेस्ट किया जा रहा है और आर्मी डिप्लॉय की जा रही है पूरे अलग-अलग शहरों के अंदर। तो काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है study iq आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहां पर आप देख सकते हो दोस्तों, नदर्न अफ्रीका का ये पूरा मैप है और यहां पर आपको देखने को मिलेगा Tunisia, एक छोटा सा देश है जिसकी कैपिटल आप देख सकते हो ऊपर जो मेडिटेरेनियन सी है वहां के पास एकदम नदर्न मोस्ट पॉइंट पर आपको यहां पर देखने को मिलेगा Tunis. तो इसकी कैपिटल Tunis याद रखिएगा। अगर हम ज्योग्राफिकल बाउंड्री की बात करें तो आप देख सकते हो कि नदर्न साइड में यहां पर यह पूरा जो मेडिटेरेनियन सी है उससे ये घिरा हुआ है और लेफ्ट एंड राइट में आप देख सकते हो अल्जीरिया है और यहां पर लीबिया है। तो दोनों एग्जैक्ट जो इसकी लोकेशन है आप ध्यान रखिएगा। और यहां पर अगर हम इस देश की बात करें तो कैपिटल जैसा मैंने बताया Tunis है। यहां पर जो लैंग्वेज है दोस्तों वो ट्यूनीशियन अरबिक बोली जाती है, लेकिन एडमिनिस्ट्रेटिव, कमर्शियल और एजुकेशनल पर्पज से फ्रेंच भी यहां पर बताया जाता है। इसके अलावा एथनिक ग्रुप की बात करें तो सबसे बड़ी आबादी देखिए ऑलमोस्ट 98% अरब बेरबर। बेरबर बेसिकली क्या है ना कि एक तरह की कम्युनिटी है जो आपको ज्यादातर जो नदर्न अफ्रीका है वहां पर अलग-अलग रीजन्स में देखने को मिलेंगी। तो सबसे ज्यादा आप देख सकते हो जो Tunisia है वहां पर 98% ये कम्युनिटी आपको देखने को मिलती है। इसके अलावा यूरोपियन और बाकी जूइश वगैरह आपको 1-1% देखने को मिलेंगे। सरकार की बात करें, यूनिटरी सेमी प्रेसिडेंशियल कॉन्स्टिट्यूशनल है। इस समय जो प्रेसिडेंट है उनके वो है कैस सईद, ठीक है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। याद रखिएगा 1956 में इसको फ्रांस से आजादी मिला था, लेकिन इसका एक जो दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आया वो आया 2011 में। मैंने आपको बताया कि वहां पर ट्यूनीशियन रेवोल्यूशन हुआ था और उसके बाद से बहुत सारी चीजें चेंजेस हुई थी। इसका पॉपुलेशन 1 करोड़ 17 लाख के आसपास बताया जाता है। अगर हम इसके करेंसी की बात करें तो ट्यूनीशियन दिनार, ध्यान रखिएगा ट्यूनीशियन दिनार यहां पर है। और एचडीआई के मामले में भी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स ये भारत से काफी बेहतर है, नाइंटी फिफ्थ रैंक है इसकी एचडीआई में, तो भारत से आप कह सकते हो बेहतर है। और यहां पर क्योंकि हम 2011 की बात कर लेते हैं तो थोड़ा सा इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। ये काफी इंटेंसिव कैंपेन की शुरुआत की गई थी। यहां पर एक तरह का ये सिविल रेसिस्टेंस आप कह सकते हो, क्योंकि यहां पर लोगों के द्वारा मांग थी regarding high unemployment, food inflation काफी ज्यादा हो गया था, करप्शन के केसेस थे, lack of freedom of speech, यहां पर जो पॉलिटिकल फ्रीडम है वो भी नहीं दिया जाता था, पुअर लिविंग कंडीशन, मतलब जो अथॉरिटेरियन ऑटोक्रेटिक जो सरकार होती है उस तरह का शासन था। और इसी को फ्रस्ट्रेट होकर यहां पर जो पूरे जनता है उस समय वो यहां पर सिविल रेसिस्टेंस के तौर पर सामने आई। जो लेबर यूनियन था वो इसका एक इंटीग्रल पार्ट था इस पूरे प्रोटेस्ट का, और यहीं से इंस्पायर होकर जो Arab Spring हमें देखने को मिलता है, बेसिकली पूरा ये जो अरब वर्ल्ड आप देख रहे हो यहां पर हर जगह आपको इस तरह के प्रोटेस्ट देखने को मिले और काफी लंबे समय तक इसका पूरा जो असर रहा था, I am sure आपको पता होगा। लेकिन वापस से यहां पर देख सकते हो दोस्तों, यहां पर क्या हुआ है कि एक काफी बड़ा यूथ अनरेस्ट देखा जा रहा है वापस से 10 साल के बाद, क्योंकि 2011 आज हम बात कर रहे हैं 2021 में, और यहां पर बताया जा रहा है कि इकोनॉमिक फ्रस्ट्रेशन को वापस से कहीं ना कहीं सिमिलर चीजें आपको देखने को मिलेंगी। और यहां पर जो लीडरशिप है वो काफी ज्यादा चिंता हो गया है इस चीज को लेकर कि कहीं 2011 की तरह चीजें रिपीट ना हो जाएं, क्या ये Arab Spring का बैक तो नहीं है। और यहां पर बताया गया हजार पीपल से ज्यादा को आर्मी के द्वारा अरेस्ट किया जा चुका है। यहां पर ये जो पूरा प्रोटेस्ट है दोस्तों डे बाय डे बढ़ता जा रहा है। सिंस फ्राइडे से हम बात करें, देखिए ये लेटेस्ट फ्राइडे नहीं, उसके पिछला वाला फ्राइडे से यहां पर जो पूरा साइज है प्रोटेस्ट का वो बढ़ रहा है। इसके अलावा यहां पर बताया जा रहा है कि साइमल्टेनियसली जो, जो ग्रुप है वो सोशल मीडिया वगैरह के माध्यम से साइमल्टेनियसली क्या करता है कि Tunisia के अंदर जो अलग-अलग शहर हैं, जो क्राउडेड प्लेसेस हैं, वहां पर ये चले जाते हैं और यहां पर डेमोन्स्ट्रेशन करने लगते हैं। यहां पर बताया जाता है कि जो म्युनिसिपल बिल्डिंग्स है वहां पर स्टोन फेंके जा रहे हैं, कॉकटेल्स फेंके जा रहे हैं, लू-, लूट चल रही है, अलग-अलग शॉप को वेंडलाइज किया जा रहा है, पुलिस के साथ बहुत सारी झड़प देखने को मिली है। मतलब पूरा एक अनरेस्ट सा माहौल हो गया। और ज्यादातर बताया जाता है कि शहरों के अंदर जो, जो गरीब, जो पिछड़े एरियाज हैं, जो डेंसली पॉपुलेटेड रीजन्स हैं, वहां पर जहां पर ऑलरेडी आपने देखा होगा कि लॉ एनफोर्समेंट बहुत ज्यादा ढीला होता है, वहां पर इस तरह के ज्यादातर प्रोटेस्ट देखने को मिल रहे हैं। और इसी को देखते हुए यहां पर संडे रात को सरकार ने आर्मी को बुला लिया ताकि इन प्रोटेस्ट को रोका जा सके, और यहां पर पुलिस ने कई सारे लोगों को अरेस्ट किया हुआ है। लेकिन यहां पर एक सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि ये प्रोटेस्ट क्यों किया जा रहा है। तो अगेन देखिए यहां पर अभी चीजें अनक्लियर हैं, जैसे कि Arab Spring के समय भी 2011 में जब इसकी शुरुआत होती है उस समय भी चीजें अनक्लियर थी, इसी टाइप का सिचुएशन था। और इसीलिए आप मैं बार बार कह रहा हूं कि कहीं ये Arab Spring का वापस ही तो नहीं है, क्योंकि यहां पर अगेन जो इकोनॉमिक आउटलुक है वो बहुत ज्यादा स्टैग्नेंट है, ग्रोथ नहीं हो रहा है। नॉर्थ अफ्रीकन जितने भी देश आपको मैंने मैप में दिखाए वहां पर जो डिससेटिस्फैक्शन है वो बहुत ज्यादा है लोगों में। और यहां पर जो प्लेकार्ड्स वगैरह बैनर्स लगाए जा रहे हैं उसमें लिखा हुआ है employment is a right not a favour. तो कहीं ना कहीं आप इसको रिलेट कर सकते हो कि इकोनॉमिक आउटलुक की वजह से ही कहीं ना कहीं ये प्रॉब्लम होगी। और यहां पर लोगों का गुस्सा इसलिए भी है क्योंकि Arab Spring होने के बाद, जो तुनिशियन रिवोल्यूशन होने के बाद, जब उस समय के जो लीडरशिप है उसको हटा दिया गया था लोगों के द्वारा। तो यहाँ पर प्रेसिडेंट आए थे कैस सईद और उनका बहुत सारा प्रॉमिस था, लेकिन वो अपने प्रॉमिस पर फुलफिल नहीं उतरे हैं और इसके लिए भी लोगों के अंदर गुस्सा है। और यहाँ पर आप देख सकते हो 10 साल के बाद लोग ये कह रहे हैं कि हमें कुछ नहीं मिला, हमने रेवोल्यूशन तो किया था 10 साल पहले, लेकिन ऐसा आज के डेट में सिर्फ हमारे पास स्लोगन है। स्लोगन क्या है? एम्प्लॉयमेंट, फ्रीडम एंड डिग्निटी। ये तीन वर्ड उनके पास बचे हैं और उसी को लेकर वापस से लोग जो यूथ है वो आपका सड़क पर आ चुका है। और यहां पर जो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ स्टैटिस्टिक्स है उनके द्वारा आंकड़ा भी दिया गया कि वन थर्ड, आप इमेजिन कर सकते हो किसी देश के अंदर वन थर्ड जो यूथ है वो अनएम्प्लॉयड हो तो क्या हालत होगी उस देश की। वहां पर फिफ्थ ऑफ द कंट्री करीब 20% के आसपास पॉवर्टी लाइन के नीचे रह रहा है, मतलब बहुत ज्यादा गरीबी में है। और इसके अलावा जो यंग पीपल हैं उनको जो 2011 में क्या हुआ था वो याद नहीं है, उनको उससे मतलब भी नहीं है। कई लोगों का कहना है कि 2011 में चीजें ऐसी रिपीट ना हो जाएं, लेकिन उनका यह कहना है कि हमें 2011 से क्या मतलब है, आज हमें जॉब अपॉर्चुनिटीज चाहिए, अपनी हालत को सुधारने की चाहिए, लेकिन सरकार इसको लेकर कुछ नहीं कर रही है। और इसीलिए यहां पर अलग अलग माध्यम से सोशल मीडिया, जैसे कि अल्जीरिया, जो उसके लेफ्ट साइड में आपने देश अभी देखा था मैप में, अल्जीरिया में भी यहां पर 2019 में आप देखोगे दोस्तों तो एक यूथ लेड प्रोटेस्ट किया गया, जिसकी वजह से एक बहुत लंबे समय से चलते आ रहे लीडर थे उनको वहां से पावर से हटा दिया गया। लेकिन यहां पर ये जो पूरा प्रोटेस्ट है दोस्तों, ये जो पूरी परेशानी है यूथ की, वो और ज्यादा बिगड़ गई है बिकॉज ऑफ पेंडेमिक। तो कोविड नाइनटीन पेंडेमिक एक और यहां पर फोर्स का काम कर रहा है इस पूरे प्रोटेस्ट के अंदर, क्योंकि डेस्परेट लॉकडाउन रिस्ट्रिक्शंस लगाना पड़ गया था। और ध्यान रखिएगा Tunisia का जो पूरी इकोनॉमी है काफी हद तक जो है आपका टूरिज्म के ऊपर डिपेंडेंट है, क्योंकि वहां पर जो हिस्टोरिकल सिटीज आपको देखने को मिलेंगे, सैंडी बीचेस देखने को मिलेंगे, तो वो सारी चीजें यहां पर क्लोज्ड हैं, लोग जा नहीं पा रहे हैं, लोगों की कमाई नहीं हो पा रही है, फ्लाइट्स यहां पर रुके हुए हैं, और ये सबसे बड़ा एक और कारण बन गया है जिसकी वजह से प्रोटेस्ट देखने को मिल रहा है। तो इन सभी चीजों को देखते हुए अथॉरिटीज का रिस्पॉन्स कैसा है, मतलब किस तरह से रिस्पॉन्स कर रही है, तो बहुत ही हार्श रिएक्शन है सरकार का, क्योंकि सरकार को लगता है कि क्योंकि वापस से 10 साल बाद कहीं सेम चीज रिपीट ना हो जाए, और इसी को देखते हुए जो एमनेस्टी इंटरनेशनल है उन्होंने यहां पर रिक्वेस्ट किया है ट्यूनीशियन अथॉरिटीज को कि यहां पर वो रिस्ट्रेंट करें, जिस तरह से डिटेन किया जा रहा है, यहां पर जो टीयर गैस छोड़े जा रहे हैं प्रोटेस्टर्स के ऊपर, ये सारी चीजें ना किया जाए। लेकिन जो इंटीरियर मिनिस्टर हैं, जो होम मिनिस्टर हैं वहां के, उनका यह कहना है कि ये जो हम रोबस्ट पुलिस रिस्पॉन्स है वो बहुत ज्यादा जरूरी हो गया था ताकि जो इंटीग्रिटी है सिटीजन्स का वो बना रहे। इसके अलावा पब्लिक और प्राइवेट गुड्स को हम बचा पाएं, इसके लिए हमने काफी ज्यादा हार्श जो है स्टेप्स लेना पड़ा। लेकिन कई लोग इससे डिसएग्री करते हैं, जैसे कि प्रेसिडेंट है Tunisian forum of economic and social rights के लहदिली, उनका यहां पर यह कहना है कि यह सही अप्रोच नहीं है, क्योंकि इस तरह का जब अप्रोच सरकार अपनाती है इसकी वजह से अगर हम आंकड़ा देखें तो बताया जाता है कि जो स्टूडेंट्स हैं वो स्कूल से निकल जाते हैं, ड्रॉप आउट हो जाते हैं, बारह हजार, एक लाख में से बारह हजार इलीगल माइग्रेंट्स के तौर पर आ जाते हैं। इसके अलावा यहां पर वो यूरोप जाने की कोशिश करते हैं। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशन की तरफ चले जाते हैं, जो इस्लामिक स्टेट वगैरह हम जो कहते हैं उसकी तरफ ये चले जाते हैं। तो कहीं ना कहीं लोगों का यह भी कहना है, कुछ लोगों का, कि ये जो हार्श स्टेप ले रही है सरकार ये सही नहीं है।
लेकिन यहाँ पर एक और नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि क्या इसके अंदर कहीं से भी जो, जो कंजर्वेटिव, जो इस्लामिस्ट फोर्सेज हैं, कहीं उनका तो इसके अंदर हाथ नहीं है। तो इसी को देखते हुए यहाँ पर जो उनके प्रेसिडेंट हैं सईद, उन्होंने यहाँ पर डायरेक्टली बातचीत करने की कोशिश की प्रोटेस्टर्स के साथ, और वो अचानक से जो Tunisia के पास एक पर्टिकुलर जगह है वो अनएक्सपेक्टेड विजिट पर चले गए और वहां पर बात करने की कोशिश, और यहां पर उन्होंने एक तरह से वार्निंग दिया प्रोटेस्टर्स को और ये कहा कि आप ये इतना बड़ा जो प्रोटेस्ट वापस से देश के अंदर कर रहे हो, इसके अंदर इस्लामिस्ट फोर्सेस का हाथ है और वो आपको एक तरह से आ, आ, आपको एक जरिया बनाकर यहां पर जो डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट है उसको डिस्टेबलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसा प्रेसिडेंट का कहना था। अब, अब ये अनक्लियर है कि क्या एक्चुअल में किसी इस्लामिस्ट फोर्सेस का हाथ है कि नहीं, क्योंकि कोई भी अभी तक सामने आया नहीं है इस चीज को क्लेम करने के लिए कि हमारा इसके ऊपर बैकिंग है। तो वो देखने वाली बात होगी, लेकिन ऐसा अभी कुछ लग नहीं रहा है क्योंकि जिस तरह के हालात हैं, क्योंकि यहां पर कंक्लूजन में दोस्तों हम कह सकते हैं कि पूरा जो नॉर्थ अफ्रीकन रीजन है 1/3 यूथ जो है वहां पर अनएम्प्लॉयड है और इसी की वजह से बहुत ज्यादा गुस्सा है। और जो प्रोटेस्ट है दोस्तों इसको लेकर यहां पर एक बहुत ही मस्कुलर रिस्पॉन्स देखने को मिला है सरकार की तरफ से, क्योंकि उनको अगेन डर है कि वापस से Arab Spring जैसी चीजें हमें देखने को ना मिले। तो ये था दोस्तों Tunisia के बारे में जो कि रिसेंटली काफी न्यूज में चल रहा था, वायलेंट प्रोटेस्ट देखने को मिल रहे थे। आई होप कि इसके बारे में सभी कुछ आपको जानने को मिल गया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लेकर आया हूं, ज्योग्राफी से रिलेटेड है। यहां पर 3 आइलैंड्स हैं दोस्तों, इससे रिलेटेड आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही होगा। इसका जो राइट आंसर है मैं हमेशा की तरह अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से आप इसका राइट आंसर ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेस करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.